मुझे ये जरूर पता था कि पापा की आर्थिक हिस्तिती बहुत ही खड़ाब थी जानते हैं उस समय मुझे खुद पर भी विश्वास नहीं था अब की बार हम मम्मी और पापा को निरास नहीं होने देंगे पापा का साला कारोबर ठफ हो गया खाने पीने के लिए सोचना प बहतर से बहतर होने का तलास करें बहतर से बहतर होने का तलास करें तूट जाते हैं सी से पत्थर की चोट से पत्थर तूट जाए ऐसे सी से तलास करें मैं नाम बावी राज है मेरे घर में कुल चार फैमली लाते हैं हम थ्री क्लास में पढ़ते हैं और ठेन क्लास का मैथ प पढ़ाते हैं और मेरे मम्मी का नाम हुआ चंद्रपर्मा कुमारी वह भी पढ़ाती है तो मेरा जन्म बेगुस राही जिले के रोसरा के एक हॉस्पीटल में हुआ था पापा एक illy कमाते थे और हुस्पीटल का सारा खर्च करज लेकर चुका दिया जाथा फिर बाद में एक खेट सारे कर्ज को चुका दिया गया उसके बाद बैय ममी पापा पटना जिले के नदमा गाउं में आयं वहाँ पर पहले सही पापा एक किराई के मकान में एक रूम लेकर दो Zw Euro नहीं मालुम था कि पापा अम्हीं घर छोड़ कर किराई के मकान पर क्यों रहते थे लेकिन मुझे यह जरूर पता था मुझे है जरूर पता था कि पापा आर्थिक स्थिती बहुत ही घड़ाब थी दिले दिले समय बीत्ता गया चलने द्वाणक जानते ही होगे आप लोग की चलने दौने को रेमें बच्छों में बहुत से निहीं होती है मेरे में भी थी हम क्या गरते थे आर्गाते थे खांफ के दूपने खेलते थे तर गेट कोई आदमी आता था तो पैर रख कर जाता था इसके बज़ेसे पानी रहते तो इधर गिरा दिया ना मालकिन हमको डर देती थी जिसके वज़ा से ममी भी रो जाती थी तब मैं कहता था कि जीवन में किसी के लिए आशु मत बाहिएगा वह आपके आशु के काबिल नहीं होगा अगर वह आपके आशु के काबिल होगा तो आपको वह कभी रोने नहीं देगा वह आपको कभी रोने नहीं देगा फिट धिले धिले समय बित्ता गया और जब मेरा उम्रे तीन साल लगा हुआ ता मेरा ममी ने एक स्कूल में एडमिशन करा दिया उसमें जोजी हुए ज्याची ज्याची समान द्याची में द्रेस कोप्री केम सब लेकर द समय कर देगा लेगन मैं मुष्किल से आपड़ा पापा ne तो आपको णाप कटा दिये अब नाम कटा दिये हम घड़ पड़ी जाते थे तो पापा गार कर लेकर बोर्ट रहते था वोड पड़े जबेली उसमें उसमें खास बात यह थी कि सारी आखिर्टिया जो होती थी स्यम रहती थी अब सिएम्राने पर तो कोई पता ने जल दे यह क्या है अब फिर अगर हमको बात में पूछा जाए कि यह निमकी कौन है पकाड़ी कौन है तब हम उसमें सही जवाब देते थे तो ग्यादा उस समय हमको जलेबी बोलने नहीं आता था जलेबी को हम जबेले बोलते जैसा कि अभी हम बोले थे तो फिर पाबा काते थे कि जो मन में आई वा लिखो पसीने के स्याहिट से जो लिखते अपने होसलों के उलाँदे उनके मुकदर्दे कभी गोड़ै नहीं होते, जानते हैं उस समय मुझे खुद पर भी बिश्वास नहीं था। जब हम घर में अखेले रते थे और माम्य को समान मंगाने लगता है घर पर खाना बनाने के लिए तो हमको पहती थी तब अब कैसे होगा क्योंकि दुकान दार हमको भासा नहीं आता था तो एक पर आप जानती होंकि प्रेपर लिख देते थे कि यह सब समान लाना जैसे कि होगी आपका सोगला मिर्चाई दो धन्या कबता एक माचिसका डिवाइस लिकर दे देती थी तो अब गया करें घरा हमारा उस साइड बीज में पड़ता है रोड अब रोड के उस पर है दुकान अब दुकान जाने के लिए तो रोड क्रोस करना पड़ेगा अब रोड के सी कुरोज करें इधर उधर देख लेते थे कोई अगर गारी खोरा नहीं आ रहा है दम आँख मुन लिया दोर ले गए क्यों वहाँ पर हम क्या कर देते कि मारे यजिया बाख बंद कर चल जाते थे फिर समाने से करके मामी को देते थे फिर धीर समय मैं बिकता गया और जब मेरा उम्र चार साल का हुआ तब भाबा ठीक नदमा के पक्षिम साइड जो पोड़ गाउं में दो रूम का एक मना हुआ घर था तो उसको खड़ीद लिया वहाँ पर हम लोग 12 मार्च 2018 को वहां पर हम लोग सिफ्ट हो गए और फिर पाबाबा क्या आ रहा हूं और 15 मार्च 2018 को फिर से हमने पढ़ना सुर गया मात्र मात्र अब की बार हम को ऐसा लगा अब की बार हम को ऐसा लगा कि अब की बार हम मम्मी और पापा को निरास नहीं होने देंगे क्योंकि मैं जानता हूं जो पानी से नहाएगा वह लिवाज बदलेगा जो पसीने से नहाएगा वह एक दिन इतियास बदलेगा इतियास बदलेगा तो फिर मात्र आम दो साल पढ़ें उसमें दो साल मात्र पढ़ें और लोकडान लग गया अब लोकडान तो लग गया अब खेर इस लौकडान में मेरा कुछ भीगारा नहीं ताज्यूब के बात यह है लोकडान को आप सोभागी कहा है? दाने दाने को मोहताज बनाना पड़ता था दूसरी तरफ सौभाग के लिए क्या हुआ न कि पापा को फुर्सत नहीं डाता था था हमको पढ़ाने का अब पापा को फुर्सत मिल गई टाम ऑट पापा के बाद समको पढ़ाने का तो पापा और ममी के कि एस परोशी जाते हैं उनके बच्चों को भूलाकर पढ़ाती थे शिकायत सुनकर भी शिकायत क्या करते थे कि मस्टर वो पाजलाई लाई अध बच्वन के बुलाबी थे उख्यास पढ़ेती तो वह पगला देता है तब ममी सिकायत सुनकर भी बुलाती थी और मेरा दोस्त था वो भी ताना मारता आकर चकर में हम नियुक फास घेली दोस्तर साथ धर्वा में था जबसे निगे काता है कि इसके बारन को पापा के बार में कर सबसे बड़ा वह देखा पेपर देखें कि एक बच्चा का नाम और फोटो आया तो हम पापा से के मेरा नाम पतरकाल हो महोदे के पास अपत्रकार महोदे के पास उनसे बात ही नहीं हो पाई तब वहाँ आपना लगश्य निर्धारित किया यह निर्धारित किया और मंजिल और होसलों के बीच समर्दराज साया मंजिल ने होसलों से कहा तेरी बस की बात नहीं ने मंजिल के आँखों में आखे डाल कर कहा चल जुटी तेरी इतनी आउकाद नहीं तेरे इतनी औकावन से उसके बाद कुछ दिनों बाद है वी ट रहीतुब दालय जिसके वजह से में द difícil हाथ उसमेंगरbud में अमनृत महस्चप के दिन आप कितो betty common कार्यकी उसमें भागा लिए तो हमगो फैस्ट प्राइज को भूप में ора फ़र प्रायज के रूप में मिला Am 1957 प्रेंट, पंद्राश्व रूपे और साउसंत पेपर में नाम भी आया तब हमने कहा अभी हमको manzil भूलना नहीप manzila भूलना नहीं मनजिल पर मेरा हक उसको मुझे पाना है कहा गया है दोस्तों मंजिल का भूला कर जीया तो क्या जीया अगर तुझ में दम है तो उसे पाकर दिखा लिख दे खून से अपनी काम्याबी की कहानी और बोल उस किसमत से कि दम है तो मिटा कर दिखा किसमत की एक कमाल की बात है किसमत की एक कमाल की बात है वो पलड़ती जरूर है लेकिन मेहनत की दम पर पलड़ती है आप सोच रहेंगे कि मैं दसमी क्लास के बचे को पढ़ा कैसे सकता हूं पढ़ाने के बात से पहले मैं बता देता हूं कि मैंने कैसे पढ़ा मैंने कैसे और परक्राइब के टाइम में एक बेसिक मैठ लिखा गिया था बेसिक मैठ बनाने थे जब हमारा बेसिक मैठ के लिए हुआ तब हम 6-7 का मैठ बना लेते थे आसान जिए सब्सक्राइब में नहीं पता चल गया और यूज बता चल गया तो क्या हो था कि कोई भी आप लाकर रख दीजिये न तो उसमें से हम प्रस्ट बना लेते हैं सवाल बना सकते हैं तो उसमें को कुछ प्रस्ट होते थे जिसमें को कुछ गरबड़ी आता था तो एक बार क्या हुआ कि कुछ बैचे होते थे जो बनाते थे तो पीछे छूट गया तो हम उसको बताने लगे तो बता दिये न तब उसका भी छुटी हो गया जल्दी अच तब जो प्रस्ट उसको बताए न वह प्रस्ट अम भूले ही न तब हमको आसा लगा कि पढ़ने से अच्छा तो पढ़ाना ही है अपना उसका भी जिग भी हो रहा है अभी तो अब से अपने दोस्तों को बढ़ाता था लेकिन एक दिन के और कि मेरे पापा जैसे कि हमको बताया कि मेरे पापा पढ़ाते हैं तो एक दिन क्या हुआ कि पापा कोई और काम में लगया तो पापा कोई और काम करने लगया तो उनका क्लास खाली रगया टो पढ़ाना सुरू कर दिया तो उसमें हमको लगा कि पहली क्लास घराई ले लिए वाज दी इसको भी पढ़ा दिया अब क्या हवा अब हम धीरे दीरे बढ़ते गया उसी समय बिता गया तब हम और अस्तर के बच्चे को भी पढ़ा लेते थे और आज मैंने अपना यूटूब चैनल भी बनाया है जिसका नाम हुआ बाविदाज ओफिस्यल जो बच्चे मेरे से नहीं पढ़ पाते हैं वह आलाइन पर लेते हैं धीरे-धीरे हम पढ़ाते गया पढ़ाने के बाद धीर-दर हम पढ़ाने लगें और ज्यादा तो मेरा न दियुक्त करना है क्योंकि मेरा लक्षत है कि मुझे बैज्ञानिक करना है यह एक बार सोच कि देखिए जो मीडियावाला के पीछे हम भाग रहे थे गेट के अंदर जाने से पहले अब वो मीडियावाला हमको पीछे भाग धा ये लिएट Mark्त यूँ पर बाद नंकर कमान पर पर और वार जैदा से जबर निसाना चूक जाएगा ज्यादा से जैदा निसाना चूक जाएगा जीतनल है अगर तो कोशिष सजाइब बाढ़ कर कोशिष 620 बाड़ कर अभी मैं कोशिस करता रहूंगा अभी हमको बहुत ही कोशिस करना है क्योंकि अभी मैं मन्जिल पर पहुचा नहीं हूँ अभी तो बस हम खाई से उठीकर जमीन पर अभी मैंने पैर रखा है अभी तो मन्जिल बहुत दूर है मंजिल को हमें पा रहा है उस पर मेरा हक है यह नहीं कि मेरा नाम पुड़ा भिहार ले रहा है तो मैं महान हो गया मैं महान हो गया अभी भी मेरा ही हूँ अहंकार है नहीं अहंकार लोगों को पतिन के तरफ लेके जाता है कहा गया है दोस्तों चट को बहुत गुरूर था छित होने का एक मंजिल और बनी चट फर्स हो गई इसे लेकते हैं आहंकार नहीं किजिएगा तुफान जादे होती है तो कस्ती डूब जाती है घमंड जादे होता है तो हस्ती डूब जाती है और अंत मैं इतना ही कहूंगा कि अगर आपको विश्वास नहोगा हो आपके तो मेरे यूटुब चैनल को भी आप जाकर देख सकते हैं कोई यूटूब चैनल हुआ जाकर देख सकते हैं तो फिर्म अगर यदी पढ़ाई मेरी स्थान है तो बिहार मेरी जान है जैहन जैप फारग अगर आप इस स्टॉक के एंड तक पहुँच चुके हैं तो मैं आपको जो स्टॉक्स का एक दूसरा रूप भी दिखाना चाहता हूँ जिससे मैं काफी देर से जुड़ा हुआ हूँ हो और मुझे बहुत बहुत जादा पसंद है कि वो क्या कर रहे हैं जो स्टॉक्स ने एक नहीं जो आपको physics, chemistry, commerce, business studies पढ़ाएंगे वो courses जो आपकी जिन्दगी में आपको कैसे जीना चाहें वो सखाएंगे मैंने खुद जो स्किल्स पे बहुत सारे courses बनाए हैं public speaking पे emotional crisis कैसे handle किया जाए अपनी personality कैसे develop की जाए हर एक course में daily quizzes है exercises है एक बहुत ही खुबसूरक community है जो आपको support करेगी आपको encourage करेगी आज ही download करें जो skills का app और उनकी courses explore करके अपनी जिन्दगी को आगे बनाए